खेलो दोस्तो मेरा नम है सर्फ जी जी सिंग और आप देख रहे हैं टकेश के दूस्तो आज मैं आपको दांगों के रियल्मी 6 प्रो में और ऊटो कोडिकिक ऐसे करते हैं तो जी लहें दोस्तों भी नाक से रिक वीडियो शुरू करता हैं इसके लिए मैं सबसे पहले डाइलर में चल जाना है जैसे आप डाइलर पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर टू डोट्स की ओप्शन दिखाई देगी इस पर हम क्लिक करेंगे और यहां पर फिर आप सैटिंग पर क्लिक करेंगे और जैसे आप सैटिंग पर क्लिक करेंगे सबसे पहले यह option दिख़ाये इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसका मतलब यह है कि आप कुछ चुनिंददा नमबर की रिकोरडिन करना चाहते हैं तो आप यहां से प्लस के इकन पर क्लिक करेंगे और यहां से Contacts में से किस भी number को Select कर लेंगे या फिर Group या फिर Recent Calls में से कोई भी number Select करके उस नमबर को Auto call recording पर डाल सकते हैं, जैसे कि मैं यह number Select कर लेता हूँ, यह यह पर Add पर क्लिक कर दूंगा और यह number add हो गया, इस नमबर की call recording शुरू हो जाएगे बाकि किसी भी नमबर की auto call recording नहीं होगी तो दोस्तों इसे remove करने के लिए आप फिर से two dot पर click करेंगे edit पर click करेंगे और इसे select करके remove पर click कर देंगे remove all numbers और यह number remove हो गया तो चलिए अब मैं आपको दूसरे option के बारे में बताता हूँ record unknown numbers इस पर आप जब enable करेंगे तो जो भी आपके unknown number call आएगी नमबर से unknown number से call आएगी जो कि आपके contact list में save नहीं होगा तो वो सभी numbers की call recording शुरू हो जागी auto call recording शुरू हो जागी जो भी आपके contact में number नहीं save होगा जो भी unknown number होगा तो जो तीसरा option है उसे अगर आप enable करेंगे record all calls इसमें आपकी सभी calls record होगे चाहे वो आपकी contact list में हो चाहे वो आपके unknown number से कोई भी call आई हो सभी calls a to z record होंगी automatically तो जो चोथी option है वो है maximum recordings तो इस पर हम click करेंगे तो आप यहां से recording limits set कर सकते हैं 1000 recordings होने के बाद बंद हो जाएगी 2 या 3 या यहां फिर 9 limit नो लिमिट पर आपकी unlimited auto call recording होंगी कोई भी limit नहीं होगी तो 9 लिमिट पर set करके save पर क्लिक कर दिंगे और जो पांच मां अप्शन है वो है view call recordings इस पर हम click करेंगे तो आपकी जो भी call recordings होगी वह यहां पर शो होंगी और आप उन्हें सुन सकते हैं